हेलो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को मिट्टी से एक हाथी बना के दिखाऊंगा तो गज वीडियो को शुरू करने से पहले आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि पलीज आप इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिये और आज की इस वीडियो में जो like का target है वो राखता हूँ सिर्फ 10,000 likes मुझे पाता है कि ये number बहुत ही ज्यादा है लेकिन मुझे ये भी पता है कि आप लोग सब मिलकर मेरा ये likes को target है ये बहुत जल्दी complete कर दोगे तो इसलिए प्लीज इस वीडियो को एक like किजिए अगर आपने like नहीं किया है तो और अगर like 10,000 like हो भी गया है ना तब भी प्लीज एक like कर दीजिएगा और इस चैनल को भी subscribe कर दीजिएगा ठीक है अगर आपने subscribe नहीं किया है तो क्योंकि guys 95% लोग मेरी वीडियो को देखते लेकिन subscribe नहीं करते तो ये मुझे बहुत ही बुरा लगते तो इसलिए प्लीज मेरे इस चैनल को subscribe पर दीजिए और मेरे इस चैनल को 1,000,000 तक पहुँ अब देखिए मैं क्या कर रहा हूँ इसलक्ति के उपर मैंने मीटी को आभी करे है तो जो चार लोहे का जो कील है हाथी का चार पैर ठीक है तो वह चार लोगा के लिए मैंने मिट्टी से कवर कर दिया है अब मैंने उसे मिट्टी से वह चार पैरों के उपर में एक बोडी बना रहा हूँ और उसके बाद बोडी जब हो जाएगा तब हाथी का जो सर है ठीक है पूछे हाथी का सूर मतलब इस जो हा पहले भी मैंने elephant बना के आपको दिखाया था, इससे पहले शायद में दो या तीन elephant मैंने आपको बना के दिखाया था, लेकिन उस time ना क्या था, मेरा जो clay sketching का knowledge है वो थोड़ा कम था, क्योंकि आज से दो सल पहले की बात है, तो मैं अब भी clay modeling सीख रहा हूँ, मतलब सीखने क चाहिए, तो ऐसे ही मैं पिछले 7-8 साल से clay modeling सीख रहा हूँ, लेकिन अभी भी मैं सीख रहा हूँ, तो इसलिए मैं पिछले 2 सल पहले मैंने एक हाथी बना के दिखाया था आप लोगों को, उसमें आप लोगों ने बहुत अच्छे खासा पैयाड दिया है, उसमें बहुत स दिखाओ, ताकि मैं भी देखता हूँ कि मेरा स्किल कितना अपग्रेट हुआ है, क्योंकि मैं अब मैं एक compare कर पाऊंगा कि कि इसले जो मैं हाथी बनाया था, वो कैसा हुआ था और आज जो मैं हाथी बनाया हूँगा, वो कैसा होगा, मैं जानता हूँ कि बहुत मैं ने comment किया था कि एक बिश्यो कर्मा मूर्ती बना के दिखाने का, तो अब बिश्यो कर्मा मूर्ती का पीछे तो हाथी होता है, ठीके, तो मैंने सोचा कि चलो एक बिश्यो कर्मा मूर्ती बनाते हैं, लेकिन उससे पहले एक हाथी बना के दिखाते हैं, क्योंकि हाथी बन है उस पार्ट में हम बिश्य कर्मा मूर्ति बना के दिखाएंगे ठीक है तो ये तो इस पार्ट में मैं आपको सिर्फ हाथी बना के दिखा रहा हूँ डिटेल्ड में और नेक्स्ट पार्ट में इसी हाथी के सामने मैं एक बिश्य कर्मा मूर्ति बना के दिखाऊंगा तो वो एनिमल्स का मूर्ति बाने का पसंद है या फिर देखना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल पर जाहिए वह आपर बहुत सारा वीडियो है इंटाक्ट एक प्लेलिस्ट भी है एनिमल्स मूर्ति मेकिंग करके तो वह आपर भी आपको बहुत सारा वीडियो से मिल जाएगा एन्ड दोस्तो अगर आप स्टूडेंट है मतलब आप अगर क्ले मॉडिलिंग सीखना चाहते हैं तो गाइस इस वीडियो को आप ध्यान से देखिये पूरा देखिये क्यूंकि गैस बहुत सा लोग क्या करते वीडियो को स्कीप करते-करते देखते और उनको अच्छे से लेकिन फिर भी बहुत सारा चीज उसमें छूट जाता है लेकिन उसमें क्या होता है कि बहुत सा लोग फिर भी वीडियो के स्कीपर देखते हैं तो वैसे ही तो बहुत सारा चीज वीडियो में बहुत चूट जाता है लेकिन अगर आप फिर भी स्कीपर के देखते हो ना तो आपको तो और भी मतलब बहुत difficult है समझने में तो इसलिए प्लीज स्कीप मत किजिए वीडियो को आप step by step देखिए अगर आप student है तो एंड सिर्फ देखना ही नहीं है आपको देख के आपके घर में practice भी करनी है उसके लिए आपको थोड़े से मिट्टी चाहिए कुछ clay tools चाहिए पैस उसके अलबा और कुछ नहीं चाहिए अब आपको देखे क्या करना होगा आपको तो मिट्टी नेचरियल मिट्टी आपको न अगर आपको नहीं मिले तो आप ले सकते हैं और clay modeling tools होता है ना वह तो आपको चाहिए और clay modeling tools online पर भी offline पर बहुत सस्ते मिल जाएगा करीब 300 400 500 इस रुपया के अंदर आपको एक सेट पुरा एक सेट clay modeling tool मिल जाएगा तो आप वह बाई कर सकते अगर आप चाहते कि मैं जो clay modeling tool यूज कर तो आप वह बाई करने का तो description box पर मैंने एक link दे रखका है clay modeling tools का आप वह पर जाके वहासे clay modeling tools बाई कर सकते और आप यूज कर सकते वह भी करीब 400 से 500 रुपया उसका प्राइज है शायद आसपास ठीक है मेरे को एक जर्ट याद नहीं है तो वह आप बाई कर सकते और आपका जो प्रैक्टी से वह आप स्टार्स कर सकते और गाईस आपने तो मिट्टी ले लिया clay modeling tools भी ले लिया अब आपको डेली प् प्रैक्टिस करने है वीडियो देखनी है उसको समझ दिया और प्रैक्टिस करनी है तो जैसे कि आप लोग इस वीडियो में देख रहा है कि मैंने लगभग हाथी का जो structure है जैसे कि measurement है वो मैंने लगभग ला दिया तो अब मैं क्या करूंगा धीरे-धीरे हाथी का detailing है जैसा कि हाधी का एक-एक मासल, एक-एक जैसे की डीटेलिंग होता है, वो मैं करूँगा और उसके बाद धीरे-दीरे उसको क्लीनिंग करूँगा, फिनिशिंग करूँगा, तो यह मैं step by step करते जाओंगा, तो आप भी देखते रहें, यह मैं किस तरह से करूँगा, तो गैस आपको पहले पाने देना पड़ेगा, ताकि आपका उंगली अच्छे से फिसल जाए, और जैसे आपको उंगली अच्छे से फिसलेगा तो वो क्या होगा, आपका जो मूर्थी वो क्लीनिंग हो जाएगा, मतलब अच्छे से क्लीन हो जाएगा, तो कुछ इस तरीके से आप को clean करना है अब धीड़़दे जब clean हो जाएगा एक बड़ clean होने के बाद आपको क्या करना होगा detaling करना होगा detailing मतलब क्या है यससे कि देखिए आख हो गया detail आपको पया नहीं करना है बहुत सा लोग यह गल्दी करते कि जब जो measurement process होता है उस process में वो लोग हाथी का दाद बना देंगे वो लोग हाथी का आख बना देंगे तो यह सब आपको नहीं करना है detailing process होता है वो होता है last में जैसे कि हाथी का आख हो गया दाथ हो गया हाथी का पूछ हो गया यह सब होता है detailing process और यह होता है last में तो आपको जब आप हाथ से cleaning करेंगे जब आपको clean करना हो जाएगा उसके बाद जाके आप यह detailing process करेंगे तो जैसे कि देखिए मेरा cleaning करना लगबग हो गया है उसके बाद आप में देखिए detailing process वो में करोंगा तो आप देखते रहे कि मैं किस तरगे से डिटलिंग करता हूँ गाइस बहुत सा लोग नहां मेरे को कॉमेंटर करके पूश थे कि जब मैं चीज करता हूँ ना मुर्थे के उप़र मिट्टे के उपर वह क्या चीज है क्या कोई किस तरह का मतलब ग्लेज देने बणा वर्णी फिर यह पर क्या चीज है कई जूए पानी है नॉर्मल पानी जो हम पीते है वही पानी है तो अब देखिए मैं आख को बना रहा हूँ और उसके बाद आख के बाद हाती का जो सूंग है उसको बनाओंगा उसको मतलब बनाना तो होई गया है उसको जो डिटेलिंग करोंगा और उसके बाद हाती का जो स्कीन होता है ठीके जिसके कान हो गया आप देखे मैं कान को कर रहा हूँ उसके बाद हाती का जो स्कीन होता है स्कीन को मैं एक-एक करके उसकी वजाद से एक-एक करके मतलब लाइन खीचोंगा मतलब उसको मैं ऐसी दिखाऊंगा कि वह हाथी का स्कीन थुरा सा मतलब सिकोड गया है ठीक है रिंकल्स स्कीन को रिंकल्स से वह मैं आपको दिखाऊंगा लेकिन वह बहुत सिंपल तरह से दि बस मतलब जो क्लेटूस होता है उससे ऐसे लाइन खीच देंगे और उसके बाद उसके उपास हम पानी से ब्राश कर देंगे तब रिंकल्स हो जाएगा तो मैं कैसे करूँ को आपको दिखा होंगा तो अभी देखिए मैं हाति को दान थे वह में लगा रहा हूँ तो इसके बाद रिंकल्स करूँगा एंड फिर उसका ब्राश करूँगा तो यह हो गया गया पूछ है आप तो यह देंगे यह है तो आप दिख रहे कि मैं किस तरक बहु ह्सीम्पल तरीक से मैं उन्ली लाइन किच रहा हूँ लाइन कीजने के बाद तुरा सा ऐसे लाए गन्दा वो गया मतलब अब तो पहले ठीक का जाब हमने टीलिंग किया क्री यह क्या कर दिया लेकिन हाथी का स्कीन तो बहुत एक दूम तो पानी स्प्रे करने के बाद आप देखिए मैं ब्राश से डिडिलिंग कर ला हूँ तो यह देखिए ब्राशिंग करना हो गया तो गैस आई हो अप सबको आज की यह जो हाती भाने के जो फ्रोसेश है यह आप लोग को बहुत ही अच्छा लगा अच्छा लगा तो प्लीज गैस इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और इस वीडियो में जो 10,000 लाइक को टार्गेट हो प्लीज कंप्लीट कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए और हाँ मेरे एक व्लोग चैनल है आप उसको भी सब्सक्राइब कर दीजिए लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर मिल जाएगा तो गैस आज के लिए बस इतना ही मिलते आप लोगों से एक और नया क्लेस कप्चिंग